के साथ बंगाल हिंसा पर कोलकाता हाईकोर्ट का बड़ा फैसला सामने आया। कोलकाता हाईकोर्ट ने सभी मामले सी बी आई को सौंप दिए हैं। राज्य सरकार सभी मामले सी बी आई को सौंपे, ये हाईकोर्ट की तरफ से कहा गया है। तो बंगाल हिंसा पर हाईकोर्ट ने बड़ा फैसला सुनाया है। ये बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा रहे इस वक्त की बड़ी खबर। आपको बता दें, बंगाल में चुनाव के दौरान जो हिंसा हुई थी उसको लेकर अब जो सभी मामले हैं वो सी बी आई को सौंपे जा रहे हैं। राज्य सरकार सभी मामले सी बी आई को सौंपे, यह आदेश हाईकोर्ट की तरफ से दिया गया है। तो कलकत्ता हाईकोर्ट ने आदेश देते हुए कहा है सी बी आई अदालत की निगरानी में ही जांच होगी। और हाईकोर्ट ने आगे ये भी कहा है कि हत्या और दुष्कर्म के मामलों की जांच सी बी आई करेगी और जो अन्य मामले हैं उसकी भी जांच एस I T करेगी। तो ये बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। ये हाईकोर्ट की तरफ से बड़ा आदेश सामने आया है। पश्चिम बंगाल में चुनाव के दौरान जिस तरह से हिंसात्मक तस्वीरें देखी गई थी, आए दिन जिस तरह से वहां की तस्वीरें देखने को मिल रही थी, ऐसे में हर कोई दुखी था क्योंकि चुनाव प्रचार के दौरान हिंसा बेहद ज्यादा भड़क चुकी थी। और ऐसे में अब हाईकोर्ट ने ये बड़ा फैसला सुनाया है। सभी मामले जो हैं वो सी बी आई को सौंपे गए हैं। राज्य सरकार सभी मामले सी बी आई को सौंपे, ये आदेश हाईकोर्ट की तरफ से दिया गया है। तो ये बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। चुनाव के दौरान जो हिंसात्मक तस्वीरें आई थी, जो हिंसात्मक मामले देखे गए थे, उसको लेकर कोर्ट का रुख साफ हो गया है कि सभी मामले अब सी बी आई को सौंपे जाएंगे। हत्या और दुष्कर्म के मामले सी बी आई जांच करेगी कोर्ट की निगरानी में, और साथ ही जो अन्य मामले हैं उनको भी एस I T उनकी जांच करेगी। तो बंगाल हिंसा पर कोलकाता हाईकोर्ट का ये बड़ा फैसला सामने आया है। पश्चिम बंगाल में कोलकाता हाईकोर्ट ने मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को बड़ा झटका देते हुए चुनाव के बाद हुई हिंसा की जांच सी बी आई को अब सौंप दी है। तो ऐसे में ममता बनर्जी को इससे कितना फायदा और कितना नुकसान होगा ये आने वाला वक्त बताएगा। फिलहाल जो जांच है वो हाईकोर्ट ने सी बी आई के लिए सी बी आई को सौंप दी है और ऐसे में अब राज्य सरकार को ये आदेश दिया गया है कि जो भी मामले हैं वो सी बी आई को सौंपे जाएं। ज्यादा जानकारी के साथ गुलशन हमारे साथ संवाददाता फोन लाइन पर जुड़े हुए हैं। गुलशन, जिस तरह से हाईकोर्ट की तरफ से बड़ा फैसला सामने आया है, ऐसे में राज्य सरकार के लिए कितनी बड़ी चुनौती हो सकती है?
जी बिल्कुल, निश्चित रूप से इस फैसले पर सभी की दृष्टि थी कि आखिर ये कलकत्ता हाई कोर्ट में फैसला क्या सुनाया जाएगा। इसको लेकर सुबह से ही कौतूहल था। मैं आपको बता दूं कि तीन अगस्त को कलकत्ता हाई कोर्ट की पांच सदस्यीय पीठ ने हिंसा से संबंधित जितनी भी जनहित याचिकाएं थी उस पर अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था और आज फैसला सुनाते हुए कलकत्ता हाई कोर्ट ने कहा है कि इस मामले में अब आगे की जांच जो होगी वो सी बी आई करेगी। इसके लिए उन्होंने तीन सदस्यों की एस I T भी बना दी है। मैं आपको बता दूं कि बंगाल में विधानसभा चुनावों के बाद जो हिंसा हुई थी, कुछ ऐसे मामले जो महिलाओं अपराध को लेकर के थे, कुछ अस्वाभाविक मौत थी, इन तमाम घटनाओं को लेकर के अब कलकत्ता हाई कोर्ट ने कहा है कि इन तमाम विषयों की जांच आगे सी बी आई करेगी। जी।
गुलशन, जिस तरह से मानवाधिकार आयोग ने सी बी आई जांच की मांग की थी और सिफारिश जो है सी बी आई जांच की मानव आयोग की तरफ से किया गया था, अब ये सी बी आई को सौंप दिया गया है। इस पूरे मामले को लेकर मानवाधिकार की जो सिफारिश थी वो पूरी हो गई है, लेकिन अगर तमाम पार्टियों का जिक्र करें, क्योंकि चुनाव प्रचार के दौरान जिस तरह से वहां पर हिंसात्मक तस्वीरें देखी गई थी और हिंसा काफी ज्यादा भड़की हुई लग रही थी, और अब ये जांच जो होगी किस किस पर गाज गिर सकती है?
देखिए, इसमें अभी प्राथमिक चरण में मैं आपको बता दूं कि जब ये मानव अधिकार संगठन आयोग ने जब इसको पहल करते हुए इस मामले को उठाया था तो उसमें वहां तत्कालीन मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को दोषी माना था, लेकिन फिलहाल अभी किसी को भी दोषी नहीं कहा जा सकता। वो एक आरोप था, वो आरोप अब सी बी आई जांच में कितने सच साबित होंगे ये आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन फिलहाल राज्य सरकार के सामने चुनौती अवश्य है। और मैं आपको बता दूं कि जिस तरह वहां चुनाव के दौरान और चुनाव के बाद और चुनाव नतीजों के भी बाद लगातार हिंसा का दौर जारी रहा, वहां अपने आप में वो चिंता का विषय था जिस पर अब कलकत्ता हाई कोर्ट में।
चलिए गुलशन, तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आगे भी आपसे अपडेट लेते रहेंगे। तो कुल मिलाकर यहाँ पर अब ये पूरा मामला जो है सी बी आई को सौंप दिया गया है और जो सभी मामले हैं उसकी जांच सी बी आई करेगी और साथ ही अन्य मामलों की जांच एस I T करेगी, क्योंकि सी बी आई को हत्या और दुष्कर्म के जो मामले हैं वो कोर्ट की निगरानी में करना है, बाकी जांच एस I T करेगी।